हेलो नमस्ते सब्स्ट्रेकर रदाब सुवागत है आप सब कर ट्रिपर फो कर ली टारो की एक और फिकर कार वीडिंग में आई होप आपसे भी खुश होंगे यूनिवर्स की तरफ से बहुत सारा प्यार एंबलेसिंग्स में आप ते को के लिए मानेफेस्ट करती हूँ होप आप जहां पे भी हो एकडम खुश हो और अगर कहीं से भी कुछ पॉबलम है वोफुली एडिंग फोड़ा सापको हेल्प पर सेके तो आज की पिकर कार वीडिंग है की अरजेंग मेंसेजेज़ एडवाइस लगाएस आपकी लव लाइफ आपकी लव लाइफ संगल हो कमिटद हो रलेशन शप में ओ मारड़ हो कुछ भी हो विटिए लव एडव एडवाइज़ आपकी लव लाइफ में हार्मनी आए एक अच्छा रिसुशन आए तो उसके लि और इन केस अगर आप परस्टाम इस चानल पर लांड होए हैं वेल्कम टी चानल प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब, शेर दिस चानल यह मुझे मोटिवेट करेगा कि इस चानल को मैं ग्रोव करती रहूं, रेगुलर वीडियो जाल दी रहूं बिकास आप आप परस्टाम टागेट कि हम इसको 10k तर लेकर जाए बाइद अफ़ यह जाए गाए बड़ाइब, विदाओ बचापड दो, सिद्धा पाया स्लेक्शन पर शर्ट हैं आपको यहां से नेक्स्त तिखेंगी 3 फोटोस आपको यह जो भी पाया के साथ आप सब जा जाए बाइब, आपको यह जाए बाइब, तो जानते हैं आपकी लव लाइफ से रिलेटेड क्या एक आद्वाइस आ रहा है तो हम यहां पे टू कार्द निकालेंगे फ्रॉम एपर वित फ्लेम और अरकल तो जानते हैं कि क्या advice आरहा है आपकी love life को लेकर doesn't matter आपका relationship status क्या है doesn't matter आपके gender के लिए देख रहे हैं but ये love life advice आपको help करेगा किसी वे और manner में in regards to your love life इतना शौर है so let's see क्या आपके लेक love life advice आरहा है so मैंने यहापे दो cards निकाली है so we have here the angel number 1221 keep working on this connection you are getting closer to your twin flame wow that's that's really beautiful and second is self love bring positivity inside your heart and soul so beautiful thing number oh my god see 1221 okay and अगर आप इसके साइन में देखो the number is 14 okay 1221 और self love is 41 4114 इतना मैंने synchronized आपकी आपकी energy तो बहुत ही highly spiritual level पे है तो I think आप लोग बहुत strongly manifest कर रहे हो love life अपनी life में आप बहुत spiritually connected हो universe के साथ in regards to your love life आपको यहाँ पर यही का जा रहा है बहुत लोग टावर moments एक bad time से गुजर रहे है personally love life में भी हो सकता है professionally भी हो सकता है तो आपके कहीं न कहीं bad time से और good times आने वाले हैं twin flame के energy कुछ ऐसी होती है जब आप अपने twin flame से मिलने वाले होता है या finally union का connection आने वाला होता है उसे पहले बहुत सारे traumatized experiences unfortunately हमें suffer करने पड़ते हैं ताकि हम इस beautiful connection के लिए हम सज हो जाए हम ready हो जाए तो कहीं न कहीं आपको यहाँ पर यही कहा जाए है आप अपने twin flame के पास आने वाले हो don't give up on the hope अगर आप कुछ अपने में better कर रहे हो अपनी nature में, अपनी diet में, अपनी health में अपनी finances में even when it comes to self love, keep working on that क्योंकि twin flame का जो foundation of love होता है अपने आपको improve करना होता है हम अपने आपको improve जितना करेंगे उतना ही जल्दी हम अपने twin flame को अपने pure love को attract कर पाते है और आपकी advice बहुत strongly है कह रही है अपने पे काम करते चलो क्योंकि आप almost you are on towards that finishing line जहाँ आप अपने प्यार से अपने प्रियतम से बहुत ज़दी मिलने वाले हो such a beautiful energy 12211441 wow मतलब मजा आया देखके चलिए let's see और हमें यहाँ पर tarot card से इस advice लेटर और क्या information मिल रही है just let's check that out इसको हम check करते हैं क्या advice मिल रहा है आपको आपकी इस love life situation को लेकर कुछ भी जो advice मिल रहा है okay we have three cards over here तो आपका पहला card है two of swords आपका second card है ace of cups and आपका third card है the emperor wow तो आपको कहीं न कहीं हाँ पर यही काज आ रहा है कि अगर आप किसी चीज किसी भी तरह की किसी भी confusion में हैं किसी भी तरह कि आपको समझ नहीं आ रहा है इस तरफ जाओ उस तरफ जाओ choose love and choose love का मज़र यह नहीं है दूसरे के लिए choose love for yourself अपने आपको चूज करो यह नहीं का self love is your journey to come to this emperor to come to this divine union to come at this powerful position जहां पर अपना एक right partner अपने लिए आपका twin flame आप attract करो तो आपको लग रहा है जहां पर भी कुछ confusion हो रही है ना life में always खुद को चूनो self love को चूनो selfish होने में और self love होने में बहुत परग होता है selfish जब हम होते हैं तो हम सामने वाले की बिल्कुल कदर नहीं करते हैं इन फार्टों होने hurt करते हैं और अपने temporary pleasures के लिए चीज़ों के लिए आगे बढ़ते हैं whereas self love में हम अपनी खुद की growth के लिए कुछ चीज़ों को कर रहे होते हैं तो जब भी कुछ confusion आये हैं आपके बेटरमेंट के लिए है आपके रूह को थंडग दे रहा है self love को choose करो और अप अल्टिमेटली इस एंपरर एनरजी में आओगे या एंपरर एनरजी वाला परसन अपनी लाइफ में अट्राक्ट करोगे beautiful energy let's see something more from the Osho Tarot any additional information in regards to this advice any additional information in regards to this advice वैसे मतलब जादा कुछ कहने के जरहतनी है आपके कार्ट काफी self-explanatory खुद से हैं but still we have the car of the letting go और we have the mind ha exactly तो दिमा में जो भी चीज़े चल रही हैं जो की बहुत जाद आपको confused कर रही हैं बहुत जादा frustrate करें क्योंकि two of swords के energy भी कहीं न कहीं यह होती है let me just show you here give me a second so here this is the two of swords हना इसके भी पट्टी बंदी है इसके भी पट्टी से कुछ बंदा हुआ है तो two of swords के energy होती है भूँत जाने दो जाने दो उस चीज़ को जाने दो दिमाग में जो चल रहना है धिमाग विल चीज़ को जाने दो दिल वाली चीज़ को आने दो जब भी confusion state में आओ तो उस चीज़ को जाने दो surrender कर दो surrender is the best thing you can do because surrender and self love इन दो चीजों को आप फॉलो करो आप अपने ट्विन फ्लेम जर्नी में बहुत जल्द से जल्द आगे बढ़ोगे तो येस माई पाइल है आपकी रेडिंग इस रेडिंग के अनर्जी को क्लेम करना हो तो वीडियो को लाइक कर लीजेगा और मैं मैं मैंनिपेस्ट करूं कि ये यूनियन जल से जल्द आए तो आपने नीचे कॉमेंट सेक्शन में 12211441 ये कॉमेंट करना है तिल दें टेक एर एक नेक्स पिकर कार रेडिंग के लेजाहर को सब्सक्राइब करिए वो नोटिफिकेशन बेल डबाद दीजे आपने इस इमिच को चूज किया है तो जानते हैं आपके लिए क्या लव एडवाइस आ रहा है फो इं रिगार्स तो ये डेफिनिटल आपके लव लाइफ में हेल्प करेगा इस चीज की जरू हम में आप रिशारती ले सकते हैं तो लेट सी लव लाइफ के लिए क्या एडवाइस आ रहा है तो इस ट्विन फ्लेम और अकल से मैं यहां पर आपके लिए दो कार्स निकार रही हूं तो आपका फिर्स्ट कार्ड है सेपरेशन इस इन इलूजिएं ट्विन फ्लेम्स आर ओल्वेस कनेक्टेड वाव अड़ एक लिए तो आपके साथ इस ट्विन फेस्ट करने को कहा जा रहा है अगर आप देखो यहां पे ब्लू है यहां पे रैड है अगें इस एक्सेंदिंग तो रेड तो आपको कहीं नहीं है कि अगर आप करेंटली इस मोशन में है तो इसको पुरा सर्वाइफ कीजिए अगर separation के mode में है किसे difficult mode में है you know you need to process it कभीकार हम इतने जादर denial method में होते है इतने जादर denial में होते है कि हम उस चीज से क्या एक lesson मिलने वाला उससे क्या experience मिलने वाला है उसको हम analyze ही नहीं कर पाते है ठीक है we can't we don't go into the analysis process और वो चीज़ बार बार पर हमारे साथ होती रहती है because universe plays जब तक आप उस चीज को पूरी तरह से experience करके उसको analyze करके उसके accept करके उससे कोई take away नहीं लेते है उस चीज से वह बार बार पार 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 होती रहता है तो आपको जहां पर एक strong advice यह आ रही है कि currently किसीता के separation mode में हो or difficult mode पे हो it is something like a temporary phase और इस temporary phase को आप process कर लिए क्योंकि इस process के बार जो चीज आपके लिखी है वो destined है ठीक है वो हो के ही रहेगी तो जो temporary चीज है उसके चकर में अपने present को मत बरबाद करिए उसमें जो learnings है आपके लिए उन learnings को लीजे क्योंकि आपका जिसके साथ मिलन होना है वो तो life में आपके आना ही ठीक है वो आपके life से कही नहीं जाने वाला है so for that don't ruin the present moments that are happening in your life ठीक है also for some people it is being said कि अगर आप लोग particularly किसी no contact situation में हो एक partner के साथ जो आपको strongly feel हो रहा है इनके साथ connect की होना ही होना है तो उसके लिए काज यहां पर यही कह रहे है कि आपका connection के साथ वापस हो सकता है पर at least separation के time पर जो आपको सीख मिल रही है जो आपको lessons भूने जो आपको खुद की shadow self पर अपनी कमजोर्यों पर काम करना है उन पर आप जरू काम करें नहीं तो यह pattern फिर repeat हो सकता है let me see some more cards from your tarot deck और मैं थोड़ा और information निकालेंगी इस advisor लेके so please pull out some cards for my lovely pipe इनके advisor ने और क्या explain करना चाहा रही है okay we have two cards here एक्तम जोड़े होएं यह निकल नहीं रहें okay I have you see I have two cards here and यह मैं अपना थीसरा card आपके लिए निकाल चुकी हूँ तो हमारा card है the princess of cups then we have the four of cups and then we have the ten of coins that means ten of pentacles four of cups and sorry four of cups and knight of cups so exactly you are here exactly you are here exactly you are here in this zone you are here in this zone you are here in your life you are here in a way of opportunity because this is a shining cup but it is not a shining cup neither she is taking it up so you are here in your life it is like a blessing in disguise and you see she has a cup here she is being happy that is sparkling cup which is leading her to abundance happiness prosperity 10 of cup 10 of coins is basically a card जहापे abundance होती है family के साथ abundance होती है एक happy married life energy दिखती है मुझे यह जिस तरह से मैं इसको रीड करती हूं तो मुझे यहाँ पर जो आपकी cards है वो कहीना कर यह इंडिकेट कर रहे हैं कि क्यूंकि अभी कुछ छूट गया उस चकर में आपकी life में जो एक blessing in disguise आ रखी है एक opportunity या either to work on yourself to move into a different direction to explore a new opportunity in your life to explore a new adventure in your life आप उसको नहीं कर रहे हैं तो कुछ ऐसा नहीं है कि एक life में dull moment हुई है उस वज़ा से आप सारी चीजों को न का रहे हैं जो जीज़े अभी grow हो रही है, emerge हो रही life में कुछ आ रहा है उसको latch on करो उसको पकड़े उस पर काम करना शुरू करो automatically कहीं न कहीं आपका ये break करेगा pattern और आपको आपकी abundance की तरफ लेके जाएगा थोड़ा-थोड़ा energy pile number इसे pile number 2 से मिल रहा है I guess तो पता नहीं मुझे pile 1 ये pile 2 से आपका energy मिल रहा है यहाँ पे तो if you feel like आप किसी और pile के तरफ बे ड्रॉन थे तो आप वो जरूर चेक कर सकते हैं maybe there is a message for you over there, ठीक है? let's see some additional messages for you last additional messages आपके लिए यहाँ पे मुझे क्या नजर आ रहे हैं check कर लेते हैं okay here are your messages तो आपका message है यहाँ पे aloneness and second है आपका यहाँ पे stress आपको वही कहा जा रहा है कि आप अपने stress को अपने उपर हावी मत दीजी क्योंकि आपका stress क्योंकि आप एक tough situation से शायद अभी जा रहे है तो चीज़े अल्रेड़ी ड्रेइन हो रही है हापीनेस अभी ड्रेइन हो रही है आपके close friends ड्रेइन हो रहे है अपने stress को अपने उपर भारी करते जाएंगे आप सब चीजों से दूर होती जाएंगे और वही चीज जो आपका ब्रेक कर सकती है pattern चाहिए एक opportunity हो करियर में आपके खुद की health में even when it comes to your love life as well आप जितना इन चीज़ों से अपने आपको दूर करोगे उतन ही loneliness बढ़तीर चाहिए और उतना ही time आपको लगेगा इस pattern को खतम करने में so don't do that okay so yes यह है आपकी reading yes reading के energy को क्लेम करना हो तो video को like कर लीजेगा और मैं manifest करूँ कि आप अपने pattern को जल से जल्द खतम करें से cross कर दें से cut कर दीजेदे उसके लिए आप ते लिचे मुझे comment section में सीजर का emoji drop करना है till then take care next pick a card reading के चानल को subscribe करिये one notification bell दबा दीजे I'll catch you in your next pick a card bye bye hi my lovely pile जिनों ने भी इस से मेच को स्लेट किया है सबसे पहले जानते हैं कि आपके ले क्या एक love advice आरा है so doesn't matter आपके क्या relationship status है is it for a girl is it for a boy जेदे specific नहीं है let's see आपके लिए क्या love message है और फिर्दर details में और information निकालने की कोशिश करेंगे so what is the love message for my pile हम सबसे पहले समें से two cards यहाँ निकालेंगे तो हमारा first card है masked real emotions are hidden behind the smile and second है हमारे हाँ पर 3D illusion don't confuse by worldly illusions physical reality is not your true self exactly तो यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो एक confused position में दिख रहे हैं शायद सामने वाला के आपको real intentions, real emotions यहाँ पर समझ नहीं आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर यही कहा जा रहा है don't believe in the words, believe in the actions, believe in your instinct feeling की सामने वाला है जो आपको genuinely involved है की नहीं है वो आपको genuinely आपना interest शो कर रहा है की नहीं कर रहा है की आप not go by the words, not go by their actions, just go by की वो genuinely उससी में कितना invested है इवन implies to you की आप मन कुछ और कह रहा है पर आपका दिमाग कुछ और कह रहा है तो वो एक 3D illusion आ जाता है वो fakeness आ जाता है, आपको यहाँ का जा रहा है ना fakeness में believe करना है इस time पर ना fakeness खुच से दिखानी है जो है वो बोल दो, मन में है और जो दिख रहा है उसको भी आप, अगर आपको जो दिख रहा है वो match नहीं कर रहा है उस energy और उस tuning से तो कुछ fishy है उस पर गौर करने की ज़रत है लेट सी थो आसा और information निकालते हैं कि यह advice आपको क्यों ली जा रही है और इस advice को accept करना है तो किस तरह से करना है एनी information related to this advice हम यहां पर cards pull करके देखते हैं कि एनी additional advice in regards to this thing तो we have here the card of the wheel of the fortune then we have the queen of cups and then we have nine of coins exactly तो आपको जो यहां पर three cards आ रहे हैं वो कही न कहीं यही बता रहे हैं कि आपको कही न कहीं चीजे change करने की जरुए है कि इस तरह कर चाप्टर क्लोस करने की जरुए है अपने अपने अपको सब्सक्राइब होना चाहिए है रिलाक्स फील होना चाहिए इस लेवल का फील होना चाहिए कि अब सामने वाले को भी support कर सकती है क्योंकि वह खुद में इतनी fulfilled है क्योंकि nine of coins का card होता है कि हम खुद में इतने सब्सक्राइब हो चुके है कि अब हमारी capacity है कि हम और दूसरे से भी ले सके और फिर अब हम दे भी सके okay वह exchanging receive हो तो आपको यहां पर यही का जा रहा है don't believe in the fakeness क्योंकि कर्योंकि कर्योंकर हम फेकने सब्सक्राइब करने के लिए खराब है तो उसको सही करने के लिए और महनत लग जा रहा है कि वह पेपर के समान हो जाए जो पेज पीछे का background space है उसके समान हो जाए विकुल एक same page पर चीज़ आ जाए we overdo it in order to correct thing जो खराब चीज़स को सही करने के लिए हम और महनत करते तो तो कहने को हमारी energy और waste कर रहा होता है तो वो करने की जरूरत थी है आपको यहाप यही कहा जा रहा है पहले अपने आपको पूरा करो when you feel like I am done I am fulfilled मैं अपने आप से जूट नहीं बोल रही हूँ या मैं सामने वाले के भीहाफ पर खुद से नहीं जूट बोल रहे हूँ पर उस लेवल पर आजाओ जब आप उस लेवल पर आएंगे तभी आपके लाइफ में opportunities, abundance, blessing आने लग जाएगी तो आपको यहाप यही कहा ज अपने रियल सेल्फ के लेवल पर आओ उसके बाद आपके लाइफ में abundance opportunities welcome होना start होंगी let's see from Osho Taro कुछ और additional information यहाँ पर आना चाह रही हो तो वो क्या आ रही है, any more additional information for you guys any more additional information for you guys over here, so we have the card of the possibilities and next we have the card of the abundancy आपके सामने life shuffling है तो ऐसा नहीं है कि यह कुछ रटा रटाया है आपके सामने आ रहा है कि आपकी life में possibilities of abundance of opportunity तभी आएगी जब आप fakeness में ना बलीव करें किसी की जूटी बातों में ना बलीव करें या खुद को जूटी बातों में ना आना दे या किसी को साब में जूट ना मूले, real रही है वैसे भी जब मैं दो यह ताइम्दस रेडिंग है पर जब मैं यह वीडियो रिकॉर्ड करें ए राव तन विद्स टौटाल करें यह मैं पाइल यह है आपकी रेडिंग एडिंग इनल्य assessments इस लेग कोडियो दो लाइए क मैं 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 कर देंल्ठ चाहिए को drop करना है till then take care and next pick a card reading के रचान को subscribe करिये वो notification bell दबा दीजे I'll catch you in your next pick a card bye bye hi finally the time to get answer to the personal question और आज के लगकी subscriber है ये with their questions so let's see kya answer आता है in case you are also interested to get your cards pulled here on the life तो आपको कुछ नहीं कहना है बस channel को support करें प्यार दीजे subscribe करें और वीडियो के end में अब अपना question drop कर सकते है next pick a card reading में randomly एक subscriber question pick किया जाता है और answer किया जाता है so maybe next time it's you coming to them देखें आपका overall अगर मैं यहां पे कहुं कर गिया आपका कैसा रहेगा in regards to your singing तो मुझे तो यहां बहुत ही खुबसूरत लग रहा है क्योंकि बहुत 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 प्यारे प्यारे आपके लिए cards आ रहे हैं बस थोड़ा सा be little private with your project सब तक कि वह चीज़ ओफिशल ना हो जाए तो लोगों को मत पताना क्योंकि की नज़र लग सकती है या फिर कोई आपके तरफ बने कि वह आपका बहुत चहीता है बहुत confident है आप से बट शायद वही परसन आपका कहीं ना कहीं प्रोजेक्ट चीन ले आपके बारे में बैक करके बैक स्टाप कर दे बस उस चीज का ध्यान रखना है अपार्ट फ्रम जापी अच्छी लग रही है जो कि कहीं न कहीं आपको आपके करियर में एक अपलिफ्ट ग्रोथ भी दे तो all in all energy अच्छी है बस थोड़ा सा secretive रहना है अपने प्रोजेक्ट खो लेकर जब तक वो ऑफिशल ना हूँ ओके so yes this is your reading and guys I'll catch all of you in next Pika Card bye bye